प्रजा की बलाई के लिए आपको यह रुकना होगा महराज के शरीर में यह तो आपने मुझे बहुत बड़ी समस्या के भवर में डाल दिया है यदि मैं जाता हूं तो शक्तेश्वार फिर से मुक्त हो जाएगा यदि मैं रुकता हूं तो निरान था जाएगा कोई ऐसा मार्ग निकाले जिससे इसी का भी अहित ना हो अब तो एक ही मार्ग है कि शक्तेश्वार की आत्मा को सदा के लिए इस धर्ती से समाप्त कर लिया था जो वश में नहीं आ रहा वो समाप्त कैसे होगा राजन अंबाव है मंत्री जी पर उसके लिए आपको मुझे उपाय बताना पड़ेगा कोई ऐसी बित्त जिसकी चर्चा महराज ने कभी आप से कि राजन इस विशे पर पुरोहिट जी ही कुछ बता पाएंगा तो शीकर बुनवाई हैं उने बृत्तु के पश्चात भी इस राजपुरुष के चेहरे पर कितना तेज है मुझे तो ये कोई योगपुरुष लगता है रिशिवर भोर होने को है हमें अंतिम यात्रा की तैयारी प्रारम कर देनी चाहिए अवश अरे राजा भोज कहां रह गए जल्दी आईए सूरी उदय होने में केवल कुछ ही पलशेश है इधर सूरी उदय हुआ उदर आपका शरीर जलकर राख हो जाएगा क्या करूं क्या करूं हाँ एक काम करता हूँ गुटिया को बाहर से बंद कर देता हूँ ये रिशीगन बाहर जाही नहीं पाएंगे बेताल मैंने तुमें सिंगासन की रक्षा का अधिकार दिया था किन्तु तुम पत से भटक कर रिशी मुनियों को सताने का प्रितन कर रहे हूँ स्मर्ण रहे यदि तुम पत से भटके तो तुम पर कष्ट आएंगे राजा भोज की परिक्षा में उनकी साहता करने की चेश्टा करने के प्रतन पर तुम्हें दंड मिलेगा जॉब से पूरे एक दिन तक रहेगा अब क्या किया इन होने हैं? मेरी आवास ब्रह्मा देव मेरी आवास को क्या बना दिया? महराज मृत आत्माओं से मुक्ति पाने का एक ही मार्ग है पिंडदान क्योंकि इससे उन्हें पित्र लोक में स्थान प्राप्थ हो जाता है किन्तु शक्तेश्वर के विशे में ये विधी उपियोगी नहीं है क्यों प्रोहिद जी? क्योंकि पिंडदान से उस आत्मा की मुक्ति और त्रिप्ति होती है जिसकी मृत्यू आयू के पूरे होने के बाद होती है किन्तु शक्तेश्वर की मृत्यू अकाल मृत्यू है ऐसे व्यक्ति की आत्मा को पित्र लोग में स्थान प्राप्त नहीं होगा पुरुही जी क्या ऐसी आत्माओं की शांती के लिए हमारे शास्त्रों में कोई विधा नहीं है? एक विधी है क्या है विवुधी? शीकर बताईए यदि कोई योगी पुरुष यग्य करके पित्रों की देवता आरिमा को प्रसंद कर ले तथा शक्तेश्वर की आत्मा को पित्र लोग में स्थान दे दे वो इस समस्या का हल है अन्य था पुरुही जी यदि ये उपाय समस्या का समाधान है तो हम उन्हें अवश्य प्रसंद करें आप इंड़ान की तैयारी शुरू कीजिए पुरुही जी अब हमें शम्षान भूमी के लिए प्रस्थान करना चाहिए ओम कल वाडलम पित्र संतानम ओम चतुर दर्शानम ओम भू पित्र संतानम ओम भुआ पित्र संतानम जल अर्पित कीजिए महराज महराज पिंडदान हो गया पुरुही जी अब इसके आगे जिस पित्र लोप में पुनर जन्म से पहले हमारे पूर्वजों की आत्मा वास करती है और अपने वन्षच के दान पुन्ने से उनकी त्रिप्ती होती है उस लोग के मुख्य देवता आर्यमा के आशिरवाद की हमें प्रतिक्षा करनी होगी हमें कैसे पता चलेगा कि देव आर्यमा हमारे इस पिंड़ दान से प्रसन हुए है जब कवे आकर इन पिंड़ों को ग्रहन करेंगे तब हमें ये ज्यात हो जाएगा कि वे प्रसन हुए कवे ही क्यों प्रोई जी? क्योंकि कवे पित्र के और उनका पिंड़ ग्रहन करना पित्रूं की त्रिप्ति का प्रतीक है इसलिए उनका इन पिंड़ों को ग्रहन करना अनिवार है जो ये प्रमानित कर देगा कि देव आर्यमा इस विधान से प्रसन है राम नाम सत्य है राम नाम सत्य है राम नाम सत्य है राम नाम सत्य है रोहिजी, इतना समय बीट के ला अभी तक इन पंडों को ग्राइंड करने के लिए पितर रूपी कववा आया क्यों नहीं? उन्हें बुलाना होगा तो रोहिज जी, हम कवों को कैसे बुलाएंगे? हमें उनकी ध्वनी में उन्हें बुलाना होगा क्या ऐसा करने से वैं आ जाएंगे? आशा है तो ठीक है काम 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 नाम नाम सत्षे थे राम नाम सत्षे है राम नाम सत्षे है काम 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 राजन हम आप से अती प्रसन्न बताई हम आपके लिए क्या कर सकते हैं? हे देवारे मा इस कलश में एक अतरप्त आत्मा है इसे अपने पित्र लोग में स्थान दे ताकि प्रिथ्वे वासी इसकी आत्मा का शिकार ना बने राजन संसार के कल्यांड हे दे हम इस आत्मा को अपने फित्र लोग में इस्थान अवश्य दे में इसके में इसकी आत्मा यह यह क्या नर्थ होने जा रहा है कि अगर राजा बोज का शरीर जल गया तो फिर उनकी आत्मा भटकती रहेगी और आत्मा शरीर से ज्यादा बल्वान होती है और पिर अगर कहीं वो जाकर मेरे मित्रा के से खासन पर पालती मार गर बैठ गई तो मैं क्या करूंगा राजा भोज, जल्दी आईए, अरे मरने से पहले आजाईए अब मुझे आग क्याते राजन, ये राज्य सदा आपका आभारी रहेगा इसमें आभार कैसा मंत्री जी मैंने तो बस एक राजा का कर्तवे निभाया है और प्रजा की रक्षा करना तो एक राजा का परमधर्म होता अब मुझे विता दे अब मुझे विता है अब रिष्यवर मुझे शमा करें मेरी वजे से आप सबही को अब सभी को कश्ट हुआ परन्तु सच यह है कि वास्तव में मैं मृत नहीं था बलकि अपनी योगशक्ती से अपनी आत्मा को अपने शरीर से कुछ देर के लिए अलग किया था किसी उद्देश के लिए वाद्स मुख मंडल से संदेह तो था किन्तु जीवन का संकेत ना होने के कारण हमने शरीर का अंतिम संस्कार करना उचित समझा किन्तु शुभ ये हुआ के तुम समय से पहले आ गए जानता हूँ परना नर्थ हो जाता कैसे है राजन फिमान पेताद भला ये कैसा स्वांग मैंने सोचा राजन कि ना तो यहाँ देवी माहा माया है और ना ही अन्या पुतलिया आपको उनकी याद सताती होगी क्योंकि अब तो केवल मैं ही आपकी परिक्षायल हूँगा तो मैंने सोचा कि क्योंना स्त्री की आवाज बना कर आपका थोड़ा मनोरंजन कर दू आपने मेरे लिए इतना सोचा इसके लिए आपका नेक नेक धन्यवाद परन्तु आपकी पहले की आवाज बेटर था अब इसको कैसे समझाओ के पूरा एक दिन मेरी आवाज ऐसे ही रहने वाली है कि अगली सीड़ी चड़ने नहीं दे सकता क्योंकि आप मेरी परिक्षा में यदि तुम पत से भटके तो तुम पर कष्ट आएंगे आपकी परिक्षा में सफल तो नहीं हुए लेकिन क्या करूँ मेरा रधाय बहुत धयालू है इसलिए चलिए चर जाई ये पांचवी सीड़ी धन्यवाश्रिमान पेता अनेक अनेक धन्यवाद राजन आपको क्या लगा कि आप फुर से सारी सीड़िया चड़ जाएंगे और सिंगासन की तरफ बढ़ जाएंगे नहीं राजन नहीं मैं हूँ बेताल जो गनले नहीं देगा आपकी दाल अगर आपको सिंगासन की तरफ बढ़ना है तो पहले आपको परोपकार की परिक्षा देनी पड़ेगी परोपकार की परिक्षा? पर नतु त्या की परिक्षा तो मैं दे चुका फिर ये परोपकार की परिक्षा की राजन या तो आप भोले हैं या भोले पन का नाटक करते हैं इतने ज्यानी बनते हैं आपको इतना भी नहीं बता कि त्याग स्वयम के लिए किया जाता है लेकिन परोपकार केवल दूसरों के लिए ही किया जाता है दोनों में बड़ा अंतर है वैसा ही अंदर, जैसा मेरे मित्र विक्रमादित्य में और आप में एक राई और दूसरा परवत, एक साधारन पानी और दूसरा शर्वत चलिए, इसी बात पर मैं आपको मेरे मित्र की परुपकार की कथा सुनाता हूँ अवश तो हुआ यू राजन के एक बार रात के समय मेरे मित्र अपने राजमहल में टहल रहे थे हर घर में प्रकाश फ्हलाने वाली है बातिया दन्य है आप हर घर की खबर रखती है हम समराठ होकर भी नहीं रखबाते हैं यह क्यों यह तो बातिया रो क्यों रही है क्या दुखे हैं इस घर की है यह बात यह लगता है जिस घर की है उस पर या तो पर विबत्ती है या फिर कोई विबता आने वाली है हमें पता लगाना होगा कि यह रो क्यों रही है क्या हुआ बहन? मेरा दुख यह है कि जिस घर में मैं जलती हूँ कल से उस घर में जलाने वाला कोई नहीं रहेगा क्यों बहन? क्योंकि मेरे घर में केवल दो जन है एक अंधी मा और उनका एक लौता बेटा बस दो जन तो है फिर क्यों रोती हो? क्योंकि कल से दो जन नहीं रहेंगे कल उसके बेटे की मृत्ती हो जाएगी और बेहन मेरा दुख ये है कि मेरे राजा ने बिना कारण जाने उस घर के बेटे को मारने का आदेश दिया है देवियो प्रणाम सम्राट प्रणाम आप यहाँ? हमारे पास? आपी की बाते सुनकर यहाँ आ रहे है आप हमें बता सकती कि वो यूवक कौन है जिसकी मृत्य होने वाली है और कौन है जो उसे मृत्यों दे रहा है आप जानकर क्या करेंगे सम्राट गरीबों पेसदा, अमेरों का अत्याचार और अज्याय होता रहा है कल मरने वाला गरीब अभागा यूवक जिसके भागय के साथ मेरा भागय भी जुड़ा हुआ है कल उधर वो समाप्त होगा और इधर मैं समाप्त हो जाओंगी और अपने घर में मैं कभी नहीं जलूंगी पर मैं तो जलूंगी और रोश्टी पर फैलाओंगी किन्तु उस दुख के साथ कि जिस राजिय में मैं जल रही हूँ उस राजा ने एक मिर्दोश की हत्या करकर अन्याय किया है हम वचन देते हैं कि अन्याय नहीं उन्हें देंगे हम यह पर आप हमें उस यूवक का नाम बता दीजे जिसकी मृत्य होने वाली है और उस राजा का नाम जो यह अन्याय करने जा रहा है उस यूवक का नाम है नामदेव और वो राजा है भद्रपूर के राजा रुद्र प्रताब रुद्र प्रताब देवियो, परन तो हमें ये तो बताए कि शमा करे समराट, हम इस से अधिक आपको कुछ नहीं बता सकते इसका मतलब पे कि आगे की विस्तरिच जान का रहे हमें वारा महीर जीही दे सकते ग्रहों के योग से तो ये कैसी आवाज है, मा, मा, चोड़ तो नहीं आई मा, तुम से कितनी बार बोला पानी चाहिए तो मुझे बुला लिया करो बिटा, हर बात के लिए मैं कहा तुझे बार बार बोला हूँ जब तक मैं जिन्दा हूँ, सारे काम मैं ही करूँगा, तुम बस आराम करो क्या बात है, वारा महिर जी, आप कुछ कहते है, कहते हरुग कह, जब साक्षात काल हो, तो मैं क्या कहूँ, समराट इसका मतलब? इसका मतलब उसके ऊपर मृत्यू योग चल रहा है, समराट, उसका पचना कठिन है और क्या है उस यूब की कुणली में वारा महिर जी? वो अभी तक अवविवाहित होगा, उसके पिता की मिर्त्यू बच्पन में ही हो गई होगी, उसके साथ उसकी माता होगी, जो नेत्रीन होगी अब कुछ आरा मिला? हाँ बेटा, चुक-चुक जीओ मेरे लाल, चुक-चुक जीओ बहुत कष्ट में समय है, और इसी कष्ट में उस लड़के की मिर्त्य हो जाएगे तथपश्यात, उसकी माता हो, उसके भी मिर्त्य हो जाएगे इस कार्थ है कि एक ही घर में दो दो मृत्यों हमेसा नहीं उने देंगे वारा मिहर जी अब तो इश्वर मेरी एक अंदे मिच्छा पुरी कर दें बस वो क्या मा? कि जब मैं प्रांट जाग दू तो तू मेरे पास रहे जा मा मैं तुसे बात नहीं करता हर समय मुझे छोड़ के जाने की बात करती है अरे बेटा गुसा हो गया ना बेटा पैट मेरे पास पैट पैट फारा मिहर जी हमें ये बताए कि काल की आने की दिशा क्या होगी समराट आप अटल को रोकना चाहते हैं नहीं गृत्यों के रूप में अन्याय और धर्म को रोकेंगे आप केबल हमें ये बताए कि काल की आने की दिशा क्या होगी हम उसे पहचानेंगे कैसे समराट काल की दिशा तो दक्षिन है और वो उसी दिशा में वास करता है रही बात रूप की तो उसके बारे में कुछ भी कहना कठीन है बस उसके आने और उसकी उपस्थिती की अनुभूती कर सकता है